तो हाई गाइस दिस प्यान शुवान यह वाचिंग वाचिंग अलबाओ टेक्निलोजी और आज हम बात करेंगे कंपेर करेंगे अक्षिए नूबिया रेड मैजिक 3 को जो के गेमिंग स्मार्ट फोन है लॉंच हो जुका है मार्कित में और इसको कंपेर करेंगे हम अदर गेम स्मार्ट फोन से जो इस वक्त अवेलिबल है मार्कित में तो हम इस फोन को कंपेर करने वाले हैं तीन और ऐसे फोन से जो कि बहुत दमदार गेमिंग स्मार्ट फोन हम इसको कंपेर करेंगे वन ब्लस 7 प्रो से ब्लैक शाक टू से और एसस के आरोजी से तो इसको कंपेर करन हम शुरू करते हैं तो बात करेंगे हैं इसके डिस्प्ले की तो डिस्प्ले में नूब्या रेड्मेजिक 3 में 6.65 इंचिस के AMOLED पैनल दिया गया है 90Hz का refresh rate दिया गया है OnePlus 7 Pro में 6.67 इंचिस का AMOLED Quad HD screen दिया गया है 90Hz refresh rate के साथ वहीं पर Black Shark 2 में 6.39 इंचिस का Full HD plus AMOLED दिस्प्ले है उस पर 60Hz का ही refresh rate है और Asus के ROG में आपको 6 इंचिस का Full HD plus AMOLED दिस्प्ले मिलता है इसमें भी आपको 19Hz का refresh rate मिलता है तो अगर मैं डिस्प्ले की बात करूं और इसमें Black Shark 2 की सिर्फ 60Hz का refresh rate मिलता है वहीं पर बाकी थीन फोनों में हमें 90Hz का refresh rate मिलता है तो यह Black Shark 2 बहुत बढ़ा ब्रेबग है क्योंकि आजकर 90Hz का refresh rate काफी मदद करता है हमारी gaming experience का enhance करने में वहीं पर वन प्लस 7 Pro में आपको कॉज HD screen मिल जाती है जो कि और स्किन से थोड़ी बैटर है आपको quality screen quality मिल जाए और रूब्या Red Magic 3 और अश्यू सारोजी में आपको AMOLED डिस्प्ले मिलती है 19Hz की refresh rate के साथ तो वह भी काफी अच्छी है तो OnePlus 7 Pro यहां में थोड़ा ज्यादा दिखता है ज्यादा अच्छा दिखता है डिस्क्रीन कॉरेटी के मामले में प्रोसेसर की बात करें तो डूब्या Red Magic 3 OnePlus 7 Pro Black Shark 2 तोनों ही फोनों में Snapdragon 855 आपको अवे लेबल मिल जाता है 2.84 GHz की फ्रिक्वेंसी के साथ वहीं पर एक साल पुराना फ्लाक्षिब 845 मिल जागा लेकिन यह ओवर क्लॉग्ड एसोसी है तो इस में आपको 2.9 GHz की स्पीड मिलती है फ्रिक्वेंसी स्पीड जो की quality इस प्रोसेसर के मामले में तो आपको बहुत ही शांदार प्रोसेसर सभी फोनों में चारो ही फोनों में मिलते हैं तो यह फोनों में कोई लागनेस की इसुन नहीं आएगी कोई सभी गेम खेलें आप आपको सारे ही गेम का experience काफी अच्छा मिलेगा सभी फोनों में 6,8 और 12GB के तीन एवरेंट मिलते हैं, Black Shark 2 में 6 और 12GB के मिलते हैं, और Asus के ROG में सिर्फ 8GB का मिलता है, तो RAM तीन फोन में अवेलेबल अच्छी है, 8GB सबकी मिनिमम है, बर OnePlus 7 Pro के आपको मिनिमम 6GB RAM अवेलेबल मिलती है, और Black Shark 2 में आपको 6GB की RAM अवेलेबल मिलती है, अलांकि RAM 6GB more than enough होती है कोई भी gaming performance के लेकिन अगर आपको जादा RAM अवेलेबल चाहिए तो आप इसके 12GB तक के वेरेंट जा सकते हैं, आपको एक इवेरेंट मिलेगा 8GB का, तो RAM के मामले में भी सारे ही फोन अच्छे हैं, इसमें आपको इसी को भी एसा नहीं कर सकते हैं, या कोई अच्छा है या जादा अच्छा, ऐसा खुछ नहीं है, बैटरी के मामले में, Nubia Red Magic 3 में आपको 5000Ah की बैटरी मिलती है, OnePlus 7 Pro में आपको 4000Ah की, Black Shark 2 में 4000Ah की बैटरी मिलती है, तो यहां बैटरी के मामले में हमें clear video दिखता है Nubia Red Magic 3 जिसमे 5000Ah की बैटरी है, और गेमिंग के मामले में, अगर आप बहुत अच्छे गेमर हैं, बहुत टाइम तर गेमिंग करते हैं, तो बैस्ट फोन रहेगा आपको 5000Ah की बैटरी काफी होती है, Cooling Technology इस फोन में सभी फोनों में यूज़ करी गई है, तो अभी इसकी बात करेंगे, तो Nubia Red Magic 3 में आपको Active Liquid Cooling with Turbo Fan मिलता है, OnePlus 7 Pro में आपको Liquid Cooling System मिलती है, Black Shark 2 में Direct Touch Multilayer Liquid Cooling मिलती है, इसके ROG में आपको Aero Active Cooler मिलता है, तो सभी फोनों में आपको Cooling System मिलते हैं, तो यह हमें इससे Confirm होता है कि फोन में Heating Issue जैसी कोई Problem नहीं आएगी, यह हाला है कि OnePlus 7 Pro का Liquid Cooling System थोड़ा कमज़ोर हो जगता है, क्योंकि बाकि सब perfectly gaming smartphone और gaming के तौर पे ही बनाए गए हैं, तो इसमें हमें रखता है OnePlus 7 Pro थोड़ा सा पीछे रहेगा, लेकिन आपको तब भी आपको उसमें कोई Heating Issue जैसी Problem मुझे नहीं लगता होगी, अब बात करते हैं, इसके gaming centric feature की जो कि एक gaming centric phone में होने चाहिए, तो आपको Nubia के Red Magic 3 में आपको Build-in Shoulders Triggers मिल जाएंगे, Game Space 2.0 मिलता है, OnePlus 7 Pro में आपको Affinetic Mode मिलता है, Black Shark Tube में Black Shark Gaming AI मिलता है, Ludicrous Mode मिलता है, Performance Dashboard मिलता है, और Ashes के ROG में आपको Air Trigger, ROG Mode और RGB Lightning मिलती है, तो जादा अच्छे gaming features मिल जाएंगे, जैसे जादा है, comparatively other smartphones, OnePlus 7 Pro में आपको थोड़े कम ही मिलेंगे, comparatively other 3 smartphones, अब इन सब gaming phone में price भी बहुत matter करता है, क्योंकि लोग तब भी खरीदेंगे, जब price अच्छे होगी, तो Nubia Red Magic हैं सबसे सस्ता मिलता है, आपको 35,999 से की शुरवात जी बेरियन से वहीं पे आपको 52,999 का 8GB मिल जाता है 256GB की स्टोरेज के साथ और 57,999 में आपको इसका 12GB प्लस 256 का वेरियन मिल जाता है, ब्लゃक शुक्तू में बेर 39,999 से 6GB प्लस 128GB वेरियन शुरु होता है, और उसका 49,999 में आपको 12GB प्लस 256GB मिल जाते हैं, आईसे का रोज सिर्ट के हिसाब से उब इड मैजिक 3 भ ét संबसे सश्टा स्मार्ट फूं है सबसे चीपसद स्क्राइमिक स्मार्ठ फून दॉट्व संबस्स मार्केट में और यह बहुतों की चॉइस होने वाल वाला कुकि नूबए रैड मैजिक 3 बहुत i adult हो सकता है अधर सबी फोन उसे ज़्यादा बैटर है क्योंकि आपको बीजल भी बहुत कम मिल जाते हैं अब नूबिया का रैड मैजिक 3 अगर आपको बहुत ही अच्छा गेमिंग स्मार्टफोन चाहिए और कम प्राइज में चाहिए तो नूबिया रैड मैजिक 3 आपके लिए बहुत ही अच सेवन प्रो दो स्मार्टफोन मुझे ज़्यादा बैटर लगे कंपरेटर लिया दे स्मार्टफोन से और अगर वन प्लस प्रो एक तरीके से अधर आइस्मार्ट अच्टिविटीज भी जाद अच्छी करता है क्योंकि वह इस्पेशली गेमिंग के लिए नहीं बनाए गया तो आपको इनमेंसे कौन सा फोन अच्छा लगा आप मुझे कमेंट सेक्षिन में बताइए तो वीडियो लाइक नहीं करी लाइक करिए सब्सक्राइब करिए बहला अंदर बार निगो कि अगली बार जो भी मैं नहीं वीडियो लाइँ आपके नोटिफिकेशन में मीरी नह ने वीडियो पापप हो जाये